ये बजेट सो साल की भेंकर आपदा के बीच सो साल की विकास का नया विश्वास लेकर आया है ये बजेट अर्थ ववस्ता को मजबूती देने के साथ ही सामान्य मानवी के लिए अनेक नए अवसर बनाएगा ये बजेट more infrastructure, more investment, more growth और more jobs की नई संभावनाओं से भरा हुआ है और एक नया क्षेत्र और खुला है और वो है green jobs का ये बजेट तत्कालिन आवशक्ताओं का भी समाधान करता है और देश के युवाओं के उजवल भविश को भी सुनिस्षित करता है ये पिछले कुछ गंटों से देख रहा हूँ जिस प्रकार से इस बजेट का हर क्षेत्र में स्वागत हुआ है सामान्य मानवी की जो सकारात्मक प्रतिक्रिया आई है उसने जन्ता जन्रादन की सेवा का हमारा उत्सा अनेक गुना बढ़ा दिया है जीवन के हर क्षेत्र में आधुनिकता आए टेक्नोलोजी आए जैसे किसान ड्रॉन हो बंदे भारा ट्रेन हो डिजिटल करेंसी हो बैंकिंग के क्षेत्र में डिजिटल युनिट्स हो फाइविसीज सर्विसीज का रोल आउट हो नेशनल हेल्थ के लिए डिजिटल इकोसिस्टिम हो इनका लाब हमारे युवा हमारे मध्यमबर्ग गरीब दलीद पिछडे ये समी वर्गों को मिलेगा इस बजेट का एक महत्वपुन पहलू है गरीब का कल्यान हर गरीब के पास पक्ता घर हो नल से जलाता हो उसके पास साउचाले हो गैस की सुविदा हो इन सभी पर विशेश ध्यान दिया गया है इसके साथ ही आधुनिक इंटरनेट कनेक्टिविटी पर भी उतना ही जोर है जो भारत के पहड़ी छेत्र है हिमालय का पुरा पट्टा जहां जीवन आसान बने वहां से पलायन ना हो इसे ध्यान में रखते विए भी नई गोशना की गई है हिमाचल, उत्राखन, जमु किश्मीर, नौर्थ इस्ट ऐसे एक छेत्रों के लिए पहली बार देश में परवत माला योजना शुरू की जा रही है ये योजना पहड़ों पर ट्रांस्पोर्टेशन और कनेक्टिविटी की आदुनिक ववस्ता का निर्मान करेगी और इससे हमारे देश के जो सीमावर्ती गाउं है, बौर्डर के गाउं है, जिसका वाइबरन्ट होना जरूरी है जो देश की सिकूरिटी के लिए भी आवश्क्ता है, उसको भी बहुत बड़ी ताकत मिलेगी भारत के कोटी कोटी जनों की आस्ता, मा गंगा की सफाई के साथ साथ, किसानों के कल्यान के लिए एक महत्वपूर्ण कदम उठाया गया है उत्तराखन, उत्तरप्रदेश, जारखन, बिहार, पस्चिममगाल, इन राज्यों में गंगा किनारे नेचुरल फार्मिंग को प्रोच्छान दिया जाएगा इससे मा गंगा की सफाई का जो अभियान है, उसमें मा गंगा को केमिकल मुक्त करने में भी बहुत मड़ी मदद मिलेगी बजेट के प्रावधाम या सुनिश्चित करने वाले हैं कि क्रशी लाबप्रद हो, इसमें नए अवसर हो, नए एग्रिकल्चर स्टार्ट अप्स को प्रोचान देने के लिए विशेश फंड हो या फिर फूर्ड प्रोसेसिंग उद्योग के लिए नया पैकेज इससे किसानों की आए बढ़ाने में बहुत मदद मिलेगी MSP खरीद के माध्यम से किसानों के खाते में सबाद दो लाग करोड रुपे से भी जादा सीधे ट्रांसपर किये जा रहे हैं कोरोना काल में MSP यानि हमारे छोटे उद्योगों के मदद और उनकी सुरक्षा के लिए देश ने लगातार अनेक निर्णे लिए थे अनेक प्रकार की मदद पहुचाई थी इस बजेट में क्रेडिट गारंटी में रिकॉर्ड वृद्धी के साथ ही कई नई योजनाओं का एलान किया गया है डिफेंस के कैपिटल बजेट का 68 परसेंट डोमेस्टीक इंडिस्टी को रिजर्व करने का भी बड़ा लाब भारत के MSME सेक्टर को मिलेगा ये आत्मन दिर्भात्रा की तरफ बहुत बड़ा मजबूत कदम है साड़े साथ लाग करोड रुपिय के पप्लिक इन्वेस्टमेंट से अर्थ बबस्ता को नई गती के साथ ही छोटे और अन्य उद्योगों के लिए नए आउसर भी बनेंगे मैं वित्नमंत्री, निर्मला जी और उनकी पूरी टीम को इस पीपल फ्रेंडली और प्रोग्रेसिव बजेट के लिए बहुत-बहुत बधाई देता हूँ कल भारतिय जनता पार्टी ने मुझे सुबह ग्यारा बजे बजेट और आत्मनिर भर बारत विशे पर बात करने के लिए निमंत्रित किया है कल ग्यारा बजेट मैं बजेट के इस विशे पर विस्तार से बात करूँगा आज इतना काफी है बहुत-बहुत धन्यवाद